तो दोस्तों, एक तरीके से अगर देखा जाए तो भारत अपने एयरफोर्स के आवश्यकता और नेवी के एयर विंग की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए स्वदेशी तरीके से कई तरीके के एयरक्राफ्टों को डेवलप करने के ऊपर काम कर रहा है। एयरफोर्स के लिए पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट तेजस को डेवलप करने के बाद भारत को एक कदम तो आगे बढ़ने का मौका मिला तो वहीं पे अगर हेलीकॉप्टरों के मामले को देखा जाए तो advance light helicopter, light utility helicopter, light combat helicopter जैसे हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट करने के साथ साथ अब भारत की तरफ़ से मीडियम वेट के हेलीकॉप्टरों के भी डेवलपमेंट किया जा रहा है। एक तरीके से देखा जाए तो भारत काफ़ी हद तक हेलीकॉप्टरों के मामले में आत्मनिर्भर बन चुका है। पर वहीं पे अगर ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के मामले को देखा जाए तो भारत को यहाँ पे अभी भी काम शुरू करना बाकी है। हालाँकि सारस के नाम से एक एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट के ऊपर भारत काम कर रहा है और do two to eight को भारत की तरफ़ से निर्माण किया जा रहा है, लेकिन दोस्तों ये काफ़ी छोटे आकार का एयरक्राफ्ट है और भारत को बड़े और मध्यम आकार के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का आवश्यकता है और वो भी स्वदेशी तरीके से। हालाँकि दोस्तों do two to eight एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो यहाँ से भारत को काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला है और भारत को इस एयरक्राफ्ट के कारण से काफ़ी हद तक छोटे आकार के एयरक्राफ्टों के लिए अन्य देशों के ऊपर निर्भर करना नहीं पड़ा। पर आपको जान के हैरानी होगा कि do two to eight के जैसे अन्य बड़े आकार के और मध्यम आकार के एयरक्राफ्टों को भी हासिल करने का एक बहुत बड़ा चांस भारत के पास था, जिसे भारत की तरफ़ से एक तरीके से मिस कर दिया गया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि कौन से ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को भारत आसानी से do two to eight के जैसे भारत में निर्माण कर सकता था, लेकिन कर ना सका। तो डिटेल में इस विषय के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, देखा जाए तो भारत के तरफ़ से मतलब Hindustan Aeronautics Limited के तरफ़ से do two to eight एयरक्राफ्टों को अब संपूर्ण रूप से भारत में ही बनाया जाता है। अब तक Hindustan Aeronautics Limited के तरफ़ से करीबन 125 do two to eight मतलब Dornier 228 एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा चुका है और अब इसके एच टू टू एट एयरक्राफ्टों के ऊपर भी भारत की तरफ़ से काम संपूर्ण किया गया है, जो कि इसका ही एक सिविलियन 19 सीटेड एयरक्राफ्ट है। पर दोस्तों, जिस तरीके से do two to eight एयरक्राफ्टों को लेके भारत को एक बड़ा सक्सेस मिला और एक तरीके से इस कैटेगरी के एयरक्राफ्टों के लिए भारत को अन्य देशों के ऊपर निर्भर करना नहीं पड़ता है, वैसे ही अगर इस फैमिली के अन्य एयरक्राफ्टों को देखा जाए मतलब do three two eight, do four two eight और do seven two eight, तो इस मामले में भारत की तरफ़ से एक तरीके से Opportunity को मिस किया गया। मतलब जिस तरीके से भारत के द्वारा do two to eight एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल किया गया और लोकली इसे मैन्युफैक्चर किया गया और उसी तरीके से भारत इसके अन्य एयरक्राफ्टों के वर्जन के तहत भी आगे बढ़ता, तो शायद आप भारत को 19 सीटर एयरक्राफ्टों के जैसे 30 से 40, 50 से 60, इवन 90 सीटर के एयरक्राफ्टों के लिए भी अन्य देशों के ऊपर निर्भर करना नहीं पड़ता। दोस्तों do two to eight एयरक्राफ्टों को भारत में मैन्युफैक्चर करने के जो सबसे बड़ा बेनिफिट मिला वो है कि Hindustan Aeronautics Limited इस कैटेगरी के एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर करने में इवन अब कहे तो एक तरीके से निर्माण करने के लिए भी मास्टर बन चुका है। दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट है ये लो कॉस्ट सोल्यूशन तो देता है, साथ ही साथ इसमें स्वदेशीपन भी है, जिस वजह से इन एयरक्राफ्टों के ऊपर भारत काफ़ी अधिक निर्भर भी हो सकता है। हालाँकि रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अब भारत इन एयरक्राफ्टों को एशियन मार्केट में भी उतारने का तैयारी कर रहा है। पर अगर इस फैमिली के अन्य एयरक्राफ्टों के लिए भारत आगे बढ़ता तो इससे भी बड़े आकार के एयरक्राफ्टों के मामले में भारत संपूर्ण तरीके से स्वनिर्भर हो सकता था, या फिर कहे तो एटलीस्ट ऐसे एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर करने में भारत मास्टरी हासिल कर सकता था और भारत में इस तरीके के एयरक्राफ्ट भी काफ़ी लो कॉस्ट होता और रीजनल ट्रांसपोर्ट जो है वो भी लो कॉस्ट हो सकता था। दोस्तों D O two two eight एयरक्राफ्टों के फैमिली के चलिए थोड़ा सा अन्य एयरक्राफ्टों के बारे में भी जानते हैं। दोस्तों बेसिकली अगर D O two two eight aircraft को देखा जाए तो ये दो क्रू मेंबर से ऑपरेट होता है और इसमें 19 पैसेंजर बैठने का क्षमता है। एयरक्राफ्ट का लंबाई करीबन 54 फीट 4 इंच, चौड़ाई 55 फीट 8 इंच और हाइट करीबन 15 फीट 11 इंच है। एयरक्राफ्ट के विंग एरिया 340 मीटर स्क्वायर फीट और एम्प्टी वेट करीबन 3900 किलोग्राम है। Maximum take off weight 6575 kilogram, fuel capacity 1885 kilogram और इसमें दो Honeywell TPE 331 10 turboprop engine का इस्तेमाल हुआ है, जिनमें हर एक इंजन में पाँच ब्लेड है और हर एक इंजन के जो पॉपुलर है उसका डायमीटर आठ फीट दो इंच है। दोस्तों ये जो इंजन है ये करीब करीब 579 किलोवाट या फिर कहे तो 776 हॉर्स पावर जनरेट कर सकता है और एयरक्राफ्ट इंजनों के सहारे करीबन 413 किलोमीटर पर आवर मतलब 223 नॉट्स के रफ्तार में उड़ान भर सकता है। इस फैमिली के इससे थोड़ा बड़े आकार के एयरक्राफ्ट मतलब DO 328 को अगर देखा जाए तो इसे ऑपरेट करने के लिए करीबन तीन क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है। एयरक्राफ्ट के कैपेसिटी करीबन 30 से 33 पैसेंजर्स का होता है, जबकि अगर पेलोड को देखा जाए तो ये 4890 किलोग्राम के पेलोड को कैरी कर सकता है। एयरक्राफ्ट के लंबाई 69 फीट 8 इंच, विंग स्पैन करीब करीब 68 फीट 10 इंच और हाइट करीबन 23 फीट 2 इंच है। एयरक्राफ्ट के विंग एरिया 430 स्क्वायर फीट के आसपास है और इसका एम्प्टी वेट करीबन 9100 किलोग्राम है। मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट 13990 किलोग्राम है और इसमें दो Pratt Whitney Canada PW 119 B turboprop engine का इस्तेमाल हुआ है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता करीबन 1625 किलोवाट या फिर कहे तो 2179 हॉर्स पावर के आसपास है। मतलब दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है ये DO 228 के मुकाबले में करीबन तीन गुना वज़न में बड़ा है और आकार में भी करीब करीब तीन गुना के आसपास बड़ा है। एयरक्राफ्ट के परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो ये अधिकतम 620 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार या फिर कहे तो 330 नॉट्स के रफ्तार में उड़ान भर सकता है और इसका रेंज करीबन 1852 किलोमीटर है। हालाँकि दोस्तों इसके एक जेट वेरिएंट भी है जिसमें टर्बोप्रॉप इंजन के जगह में Pratt Whitney Canada PW three zero six B turbofan engine का इस्तेमाल किया गया है। हालाँकि बाकी सभी मामलों में एयरक्राफ्ट एक ही बराबर है, लेकिन इसके जो मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट है वो थोड़ा अधिक और करीबन 15,660 किलोग्राम है। एयरक्राफ्ट के रफ्तार भी इंजनों के बदौलत थोड़ा अधिक है और मतलब 750 किलोमीटर पर आवर तक है, जबकि इसके रेंज भी थोड़ा ज़्यादा है और 2740 किलोमीटर तक है। दोस्तों इस सीरीज़ के अगर तीसरे एयरक्राफ्ट को देखा जाए तो इसे DO 428 कहा जाता है। DO 428 तीन क्रू वाले एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो 44 पैसेंजर्स को लेकर उड़ान भर सकता है। दोस्तों ये एक तरीके के मध्यम क्लास के रीजनल जेट एयरक्राफ्ट है जिसका लंबाई 81 फीट, विंग स्पैन 71 फीट 5 इंच और हाइट करीबन 23 फीट 3 इंच है। विंग एरिया करीबन 515 स्क्वायर फीट है, जबकि इसके एम्प्टी वेट 11,600।
2645 किलोग्राम, ग्रॉस वेट 19,950 किलोग्राम और मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीबन 19,800 किलोग्राम के आसपास है। aircraft के फ्यूल कैपेसिटी करीब करीब 4640 किलोग्राम है, जबकि इसमें दो Pratt Whitney Canada PW three zero eight B turbofan का इस्तेमाल हुआ है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता करीबन 32.9 किलोन्यूटन है। दोस्तों इन इंजनों के सहारे ये aircraft 765 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार में उड़ान भर सकता है, जबकि इसका रेंज 1665 किलोमीटर है। दोस्तों इन एयरक्राफ्टों को आप एम्ब्रेयर ERJ 140 एयरक्राफ्टों के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। पर दोस्तों इस सीरीज़ में जो सबसे बेहतरीन aircraft है वो है do 728 family के। Do 728 अपने आप में ही तीन अलग अलग टाइप के aircraft है, जिनमें do 528, do 728 और do 928 है। दोस्तों इन तीनों एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इसमें तीनों में ही दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जबकि do 528 के कैपेसिटी करीबन 55 से 65 पैसेंजर का है, जबकि do 728 का कैपेसिटी 70 से 80 पैसेंजर्स का है। 928 सीरीज़ के aircraft का कैपेसिटी 95 से लेकर 110 पैसेंजर्स का है। दोस्तों एयरक्राफ्टों के अगर आकार को देखा जाए तो 528 aircraft का लंबाई 78 फीट 1 इंच है, जबकि 8 728 का लंबाई 88 फीट 9 इंच और 928 का 101 फीट 7 इंच है। चौड़ाई 528 और 728 का 89 फीट के आसपास है, जबकि 928 का करीबन 94 फीट 6 इंच के आसपास है। 528 और 728 aircraft के लंबाई करीबन 29 फीट 8 इंच के आसपास है, जबकि 928 का करीबन 32 फीट है। दोस्तों aircraft के अगर रफ्तार को देखा जाए तो टिपिकली ये मार्क 0.8 के आसपास की रफ्तार में ही उड़ान भरता है, पर एयरक्राफ्टों के रेंज में थोड़ा बहुत फ़र्क है और ये रेंज 2963 किलोमीटर से लेकर 3565 किलोमीटर तक है। हालाँकि दोस्तों तीनों एयरक्राफ्टों में अलग अलग इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें 528 में General Electric CF thirty four eight D one engine का इस्तेमाल किया है, जिसका थ्रस्ट 52.8 किलोन्यूटन है। 728 में General Electric CF thirty four eight D three का इस्तेमाल किया गया है, जिसका थ्रस्ट 55.6 किलोन्यूटन है, जबकि 928 में General Electric C F thirty four ten D का इस्तेमाल किया गया है, जिसका थ्रस्ट 75.6 किलोन्यूटन के आसपास है। दोस्तों अब तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इन जो aircraft है ये किस तरीके का aircraft है, और अगर भारत do 228 के बाद अगर do series के अन्य एयरक्राफ्टों के तहत भी आगे बढ़ता तो भारत अब तक काफ़ी हद तक इस तरीके के एयरक्राफ्टों के मामले में आत्मनिर्भर बन गया होता। इस तरीके के एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल भारत मिलिट्री के अलावा सिविलियन मार्केट में भी कर सकता था और एक्सपोर्ट मार्केट में जिस तरीके से अब do 228 का इस्तेमाल किया जा रहा है उसी तरीके से भारत इन्हें भी एक्सपोर्ट मार्केट में अपने बलबूते पे उतार सकता था। हालाँकि इसके अलावा इससे भारत को जो एक्सपीरियंस मिलता उससे केवल मात्र सारस जैसे aircraft नहीं बल्कि भारत सी वन थर्टी जैसे aircraft, इवन ग्लोब मास्टर जैसे एयरक्राफ्टों का भी डेवलपमेंट कर सकता था। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।